गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल है, कैसे आप सभी। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से शिवप्रिया झा सर के साथ यूपीएससी अड्डा चैनल पर। तो आइए जरा जाना जाए और पढ़ा जाए आज के सेशन में इतिहास की कहानी में ऑब्जेक्टिव में क्या क्या चीजें हैं सर। तो सबसे पहले आप सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि रेगुलर अब 9 बजे इतिहास की कहानी चला करेगी, ऑब्जेक्टिव सेशन इतिहास का आपका चला करेगा, और शाम को 6 बजे जैसा कि आपका रहता है साइंस का सेशन वो चला करेगा। ठीक है, तो एक बार सभी लोग बस जरा जल्दी से लाइक शेयर कर डालिएगा। अंशु जी, अनु जी, सांभवी, सालू, निशा, ओके, राजीव जी, दीपिका जी, अनन्या, नदीम, राजीव, समीना जी, ओके, सुमन जी, सभी को गुड मॉर्निंग। बिंदु जी गुड मॉर्निंग। आइए स्टूडेंट सब जरा पढ़ा जाए, क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए और बढ़कर जरा देखा जाए भाई कि क्या है आज का क्वेश्चन। ठीक है, तो सर कुछ तो अभी रिवीजन होगा क्योंकि पहला पहला दिन है, बहुत दिन बाद आप लोगों के साथ फिर जुड़ाव हुआ है, यस है ना। तो बिल्कुल स्वर्णिमा जी, बिन्नी, सभी को गुड मॉर्निंग। और आइए जरा देखिए, आज किसी भी अड्डा के प्रोडक्ट पर बच्चों आपको क्या है Y260 code का यूज करना है, बेस्ट अवेलेबल आपके लिए डिस्काउंट इस पर अवेलेबल हो जाता है। ठीक, फिर बच्चे अगला क्या है, ऑल इंडिया मॉक टेस्ट है बच्चे, इसके लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं। ठीक है, इसको भी आप कर सकते हैं भाई। ये आपका पूरा मॉक टेस्ट 10 से 12 बजे तक और दूसरा 2 से 4 बजे तक की टाइमिंग में रहेगा। ठीक है, और
स्विच ऑन करिए सर, वो वाला। अरे स्विच स्विच स्विच।
ठीक है, तो चलिए सर, ओके, तो आपको बताइए आपका मॉक रहेगा बच्चे। ठीक है, चलिए अब इसके बाद भाई बाहुबली, बाहुबली जरा देखें। हाँ बाबू भाई आ गए सर, बहुत बढ़िया बाबू भैया। चलिए ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट पर आइए और आगे बढ़कर जरा जानते हैं सर ये बाहुबली का जो टाइमिंग है, ध्यान रखिए सर ये दो टाइमिंग में है। मॉर्निंग में आपका 10 से 11, ठीक है, और फिर 11 से 12 मॉर्निंग की टाइम रख दिया गया है भाई फाइनली। ठीक है, तो इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। 18 कह रहे 5 तारीख से ये बैच स्टार्ट है आपका। ठीक, और इसके लिए भी कोड क्या यूज करेंगे बच्चों, आप Y260 code का यूज करेंगे। चलिए सर अगले पॉइंट पर बढ़ा जाए। तो सर क्वेश्चन है अगला आपका, ठीक है, हाँ क्वेश्चन है आपका बहुत सिंपल सा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन। क्या sir, the tenure of Congress, question number पर नहीं जाना है। The tenure of Congress ministry formed in the election of 1937 after the act of 1935 was, कितने टाइम के लिए था कांग्रेस की मिनिस्ट्री, आप सभी बच्चों को बताना है। और इसके लिए बच्चे आपके लिए वही सेम 20 सेकंड का टाइमर है ना, बताइए जल्दी जल्दी से जरा। यस, और ये लाइक शेयर जरूर करते रहना बच्चे ना।
चलिए सर जल्दी जल्दी से जरा बढ़ा जाए और देखा जाए कि क्या होना चाहिए sir correct answer. Yes Samina ji, Nisha, Chandni, बहुत बढ़िया, ठीक है, याचिका, ठीक, ओके। तो देखिए यदि हम लोग देखें कि कितने महीने के लिए था, तो बच्चे बिल्कुल सही है, जिन बच्चों का ऑप्शन है आपका 28 मंथ, बिल्कुल 28 मंथ के लिए था बच्चों। एक और पॉइंट आपको याद रखना है, 28 महीने के लिए था। और सर ये जो आपका सेशन किया गया था ना, मतलब इलेक्शन जो किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अकॉर्डिंग ये किया गया था सर, 1937 में किया गया था। इस इलेक्शन में पहले तो कांग्रेस अपनी सरकार नहीं बनाना चाह रही थी, फिर फाइनली बार बार इस तरह के प्रेशर को डाला गया कि नहीं आप एग्जीक्यूटिव विंग को फॉर्म करें, तो इस कारण से बच्चे इन्होंने फाइनली फॉर्म किया और ये 28 मंथ तक रहा। और इसके दौरान 1939 में याद रखिएगा सेकेंड वर्ल्ड वॉर का शुरू होना, 1939 में बच्चों सेकंड वर्ल्ड वॉर का शुरू होना ही सबसे बड़ा खतरे की घंटी था। क्यों? 1 सितंबर 1939 को हुआ ये कि सर 1 सितंबर 1939 को आपका, ठीक है, सेकंड वर्ल्ड वॉर का शुरुआत हो जाता है। जर्मनी ने पोलैंड पर अटैक कर दिया था, ठीक है। इस अटैक के साथ ही कहानी क्या बनती है कि हमारे यहां पर हमारे ही लोगों को जेल में भरा जाने लगा। जब हमारे लोगों को जेल में भरा जाने लगा बच्चे, तो फिर अपने कांग्रेस पार्टी ने सोचा ऐसे में सरकार रहकर क्या करेंगे, इसलिए उन्होंने फाइनली 1939 में रिजाइन मारा 22 अक्टूबर को। और उसके बाद मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था डायरेक्ट डिलीवरेंस डे। वो सब क्वेश्चन है बच्चे, सीक्वेंस है उसका। चलिए सर अगले क्वेश्चन पर बढ़ा जाए। अगला क्या है? In how many province was the Congress ministry formed in the 1937? 1937 में कितने जगह पर कांग्रेस की मिनिस्ट्री बनी थी बच्चों, आपको बताना है। 23 लोग लाइव हुए हैं यार, जल्दी जल्दी से एक बार लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ेंगे। और बच्चे आज इतिहास की क्लास में थोड़ा सा और जोश दिखाइए भाई, है ना, जल्दी जल्दी ज्वाइन करो भाई। चलिए ओके, टाइमर अप हो चुका है भाई, देखते हैं अब क्या होना चाहिए सर आंसर इसका। यस 25 लोग पहुंचे, बब्बू भाई ठीक है, हाँ ठीक, गुड गुड गुड। तो देखिए सर कितने हैं, in how many province Congress ministry formed. तो सर एक्चुअल मायने में कहें तो 5 जगह पर बनी थी, लेकिन बॉम्बे में जो है ना वो मिली जुली सरकार थी, मिली जुली, इसलिए आपको वो भी इंक्लूड करना है और आपको 6 मानना है आंसर, 6 आपको आंसर मानना है, ठीक है। 27 लोग लाइव है प्यारे बच्चों, एक बार लाइक शेयर जरूर करते रहिएगा। और बढ़िए सर अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, In how many of the following province was the Congress ministry not formed under the Act of Government of India Act 1935? Bihar, Madras, Orissa, Punjab, कहां पर कांग्रेस की सरकार नहीं बनी थी बच्चों, यह आपको बताना है। यस, फर्स्ट स्पीड से बताइएगा भाई, जितने भी लोग ज्वाइन कर रहे हैं यार थोड़ा सा लाइक शेयर जरूर करते रहें। यस चलिए ओके निशा बहुत बढ़िया, ठीक है, यचिका जी, बिंदु जी, मनीषा जी, ओके समीना, ठीक है, तो राजीव गुड। ध्यान रखिए किन राज्य में नहीं बना था बच्चे, तो पंजाब प्रांत में नहीं बना था, कांग्रेस की सरकार पंजाब वाले प्रांत में नहीं बनी थी। ऑप्शन नंबर भाई राजा बाबू भैया, बहुत बढ़िया बाबू भैया, कहीं तुम वो फूफा जी वाले पार्ट में ही तो नहीं हो। खैर चलो आ जाओ और अगले पार्ट पर जरा पढ़ा जाए। अगला पार्ट क्या है सर? अगला क्वेश्चन आइए जरा। The province where Indian National Congress did not form the ministry after the general election of 1937। किस जगह पर मिनिस्ट्री को नहीं बनाया था कांग्रेस ने, वो सारे जगह आप सबको याद होना चाहिए, इसलिए अलग अलग क्वेश्चन मिलाया गया। बंगाल, बिहार, मद्रास या उड़ीसा। बताइएगा बच्चों किस जगह पर कांग्रेस ने अपनी मंत्री परिषद नहीं बनाया था, बताएं। Mansuri ji good morning, good morning भाई। चलिए गुड मॉर्निंग मंसूरी, आंसर पर आइए। ब्रजेश कुमार जी ओके नमस्कार, good morning. Good good good. Anshu गलत है, सुमन गलत है, सालू जी, स्वर्णिमा, दीपिका करेक्ट है, संयुक्ता जी करेक्ट, बिन्नी करेक्ट, निशा गलत है बच्चे। ध्यान रखो बंगाल में उन्होंने नहीं बनाया था, ठीक है, ये याद रखिएगा बंगाल में, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या है सर? बंगाल, ठीक है। बंगाल में not form लिखा है ना बच्चे, ये याद रखा करो ना, है ना, not form, ठीक है। ओके चलिए बच्चे अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है sir? Question number 57. Consider the following province of the British India and identify those where the Indian National Congress did not form a ministry. कहां पर मिनिस्ट्री नहीं फॉर्म किया था आपको यह बताना है। इनमें से देख लो अच्छे से और उसके बाद बताना बच्चे कि कहां पर मिनिस्ट्री को फॉर्म नहीं किया था, ठीक है। तो फास्ट स्पीड से बताइएगा, यस, और इसके लिए 20 सेकेंड बताएं। महेंद्र प्रताप जी गुड मॉर्निंग भाई, थोड़ा लाइक वाइक शेयर वेयर करते रहो यार आप लोग ना, जल्दी जल्दी से बस जरा। बिल्कुल Suman, Nadeem okay, Swarnima yes, Samina ji good, बहुत बढ़िया। अभी अनन्या जी गुड। ये जो आप लोगों ने देखा उसके बेसिस पर ही आप समझ रहे हैं कि सर थर्ड एंड फोर यानी option number B is the correct answer, ठीक है। चलिए सर अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है which of the following election the Central Legislative Assembly were held under the Government of India Act 1919? Government of India Act 1919 के तहत इनमें से किसमें इलेक्शन किया गया? 1926, 1937, 1945। अब इसके बेसिस पर आपको बताना है बच्चों, है ना, नीचे जो दिया गया है। फास्ट स्पीड से बताएंगे। और मेरे भाई थोड़ा सा लाइक वाइक जल्दी जल्दी से जरा करो यार, सुबह सुबह का सेशन में यदि इस तरह से सोए रह जाओगे तो फिर मजा कहाँ आएगा, है ना। चलिए चलिए भाई चलिए, देखा जाए। गुड, यस चांदनी ठीक है, ओके राजीव ठीक, बहुत बढ़िया। देखिए गुड मॉर्निंग गुड़िया जी, गुड मॉर्निंग। देखिए which of the following election of the central legislative assembly were held according to the government of India act 1919। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में जो हुआ था इलेक्शन बच्चे, वो किसके अकॉर्डिंग किया गया था? तो आपको याद रखना है 1926 और 1945। ध्यान रखिएगा 1926 और 1945 में जो किया गया था ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के तहत किया गया था, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और जो रेस्ट बचा रहा वो आपका 1937 वाला, ये आपको याद रखना है, ये किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा, ठीक है। सो इस हिसाब से देखें तो आपका ए एंड सी यानी option number C is the correct answer, option number C आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं सर। अगला, In 1937 Congress secure a clear majority in the state numbering. Clear majority, clear majority बच्चे कितने राज्यों में पाया था आपको बताना है, ठीक है। हाँ अच्छा, ये बब्बू भैया क्या कहे <laughs> अरे बब्बू चलो आंसर करो भैया, जल्दी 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 से भाई, 35 लोग लाइव है यार, लाइक शेयर जरूर करते रहिए ना। चलिए जल्दी जल्दी फास्ट स्पीड से बच्चों। यस स्वर्णिमा, बब्बू भैया ठीक है, Ananya ji studio RK good, चलिए अनन्या जी ओके गुड। तो अब आंसर पर बढ़ा जाए सर, और आंसर को देखा जाना चाहिए कि क्या है। बिल्कुल सही नदीम गुड। तो भाई 5 राज्यों में एब्सोल्यूट मेजोरिटी था बच्चों, 5 राज्यों में, और छठा मुंबई में क्या था ना, मिली जुली सरकार थी, ठीक है ना। तो आंसर याद रखना है सर, 5 राज्य में, 5 स्टेट में इनकी पूर्ण बहुमत थी, ठीक है। Okay Rekha Chauhan ji good morning, good morning बच्चे। चलिए सर अगले क्वेश्चन पर बढ़ा जाए जरा। क्वेश्चन है the province where Indian National Congress could not get absolute majority during the 1937। 1937 के इलेक्शन में कहां पर क्लियर मेजोरिटी, एब्सोल्यूट मेजोरिटी कहां पर नहीं पा पाई थी? Absolute majority, here we are discussing absolute majority कहां नहीं पा पाई थी, आपको बताना है बच्चों, बताइए, ट्राई टू आंसर। बब्बू नहीं बाबू है। अच्छा अच्छा बाबू भैया, अरे यार ये पता ही नहीं था मुझे तो कि बाबू भैया भी कोई है क्या। चलो भाई जल्दी जल्दी से।
चलिए आंसर को देखा जाए। वैसे बड़े बड़े अच्छे अच्छे कैरेक्टर के साथ आते हो तुम सिंचैन, हाँ मुझे लग रहा है पक्का तुम सिंचैन ही हो। चलिए ठीक है, तो सर कहां पर? बॉम्बे बॉम्बे बॉम्बे, बिल्कुल बिल्कुल बॉम्बे। याद रखिए बॉम्बे में क्लियर मेजोरिटी नहीं मिली थी भाई, ठीक है, बॉम्बे। अगले क्वेश्चन पर बढ़िए sir. Who became the champion of socialism and want to overthrow the British rule princely state, ठीक है, इन 1933। 1933 में सोशलिस्ट के ठीक फादर के रूप में कौन जाने लग गए थे? वैसे सिंपल क्वेश्चन है और दो ही ऑप्शन है तो आप इजीली कर जाएंगे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है बच्चे ये, बाय चांस में दो ऑप्शन इसका रहा ही नहीं। चलिए ओके, फास्ट स्पीड से जरा बढ़िए। और यार लाइक शेयर भाई करते रहो यार, सुबह सुबह के सेशन में तुम लोग सुबह में ज्वाइन नहीं करना पाओगे तो फिर। चलिए ओके, बिल्कुल सही है सर आपका, राजेंद्र प्रसाद, वो Jawaharlal Nehru, Jawaharlal Nehru is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ा जाए। क्वेश्चन क्या है? Consider the following statement. The Bombay Manifesto signed in 1936 openly opposed the preaching of the socialist idea. It evoked support from a large section of the business community from all across the India. आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है, ठीक है, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है बच्चों, ठीक। यार 35 लोग लाइव हैं, थोड़ा सा एक बार जोश दिखाओ और लाइक शेयर भाई 5 सेकंड लगता है, 36 लोग लाइव हैं बच्चे, फास्ट स्पीड से जरा टाइम को लो और लाइक शेयर कर डालो भाई मेरे, जल्दी जल्दी से जरा। और आज पहली दिन है इतिहास का, बहुत दिनों बाद, लगभग 15-20 दिन बाद, तो हमें भरोसा है कि आप लोग फिर से रफ्तार पर इतिहास में उसी तरह से पहुंचेंगे। यार 70-80 आप लोग रहा करते थे इतिहास में, और देखिए देख लेते हैं आप लोगों के स्टेटमेंट की क्या है सर। ओके देखिए क्या है, Bombay Manifesto signed in 1936 openly opposed the preaching of socialist idea. Okay, second point याद रखिए, it evoked support from a large section of business community all across the। बिल्कुल देखिए इसमें दोनों ही चीजें हैं बच्चे, दोनों ही चीजें, तो जिनका भी ऑप्शन सी है, जिनका भी ऑप्शन सी है करेक्ट है, ठीक है, करेक्ट है बच्चे, ठीक, याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़िए। अगला क्वेश्चन कहां है भाई? अगला है Shri Narsingh Narayan was socialist, nationalist, internationalist या कम्युनिस्ट। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन भाई, फास्ट स्पीड से जरा बता देना। यस बताओ। 40 लोग लाइव हैं प्यारे बच्चों, जल्दी जल्दी से जरा लाइक शेयर कर डालिएगा और उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे सेशन पर। यस चलिए, यस नदीम गुड, संयुक्ता बहुत बढ़िया, गुड, निशा गुड। तो ध्यान रखिए, आपको बता दें नरसिंह नारायण साहब कौन थे सर? तो ये सोशलिस्ट आइडिया के, है ना, सोशलिस्ट आइडिया को लेकर आगे बढ़ने वाले में से थे। So option number A is the correct answer बच्चों, ठीक है। चलिए सर अगले क्वेश्चन पर और बढ़ते हैं। अगला, जयप्रकाश नारायण दिवस वाज सेलिब्रेटेड इन, जयप्रकाश नारायण दिवस को कब मनाया जाता है? ठीक है, ऑप्शन है जनवरी 1946 में, जनवरी 1946, मार्च 1946, अप्रैल 1946। ठीक, तो बताइएगा करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। यस, बिल्कुल Nisha good, Deepika ji, Mahendra Pratap good good good. तो सर बिल्कुल सही, रेखा जी ओके गुड, बहुत बढ़िया। Option number C is the correct answer. ये मतलब फैक्चुअल क्वेश्चन है बच्चे, सीधी बात बताएं ये फैक्चुअल है, तो इसलिए इतना टेंशन नहीं लेना है, इस पे याद रखने वाली बात है ये। By which name the Jayaprakash Narayan known, Jayaprakash Narayan को किस नाम से जाना जाता था, जाना जाता है? लोकनायक, है ना, लोकनायक या फिर आपका लोकहितवादी या लोकनेता, लोकमान्य, लोकनायक, बताइएगा। यस, जल्दी जल्दी से बच्चों जरा यार 40 लोग तक आप लोग पहुंचे, थोड़ा और बढ़ना है भाई, लाइक शेयर होते रहना चाहिए ना बच्चों, है ना। फास्ट स्पीड से बताइएगा। बिल्कुल बिल्कुल, option B sir, Loknayak, Loknayak is the correct answer. याद रखिए लोकनायक के नाम से इनको जाना जाता है, बिल्कुल सही है सर, ऑप्शन नंबर बी। और आप सब जानते हैं कि सर इनके द्वारा ही टोटल रिवॉल्यूशन भी लाया गया था, ये सब आपको पढ़ा रखा है। तो आगे बढ़िए सर, अगले पार्ट पर आइए। क्वेश्चन है who is known as Loknayak. देखिए एक ही क्वेश्चन अलग अलग एग्जाम में बच्चे पीसीएस में या इधर उधर किसी भी एग्जाम में ना कई बार क्वेश्चन को घुमाया जाता है। तो अब बताइएगा महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, जयप्रकाश नारायण या बाल गंगाधर तिलक। सिंपल सा है भाई, अभी अभी कराया गया यार, लेकिन लाइक शेयर फास्ट स्पीड से करते रहो बच्चे ना, जल्दी जल्दी। चलिए ओके, देखा जाए सर क्या होना चाहिए। ओके, आप सबका आंसर बिल्कुल सही है, सभी बच्चों का गुड गुड गुड। जयप्रकाश नारायण, इसमें कुछ सोचना ही नहीं था, है ना। ऑप्शन अगले पर आइए सर।
Who formed the Bihar Socialist Party in 1931? Bihar Socialist Party को बनाने का श्रेय जो जाता है वो किसको जाता है बच्चे, है ना? फूलन प्रसाद वर्मा, स्वामी योगानंद, या फिर आपका नरहरि पारेख या Dada Bhai Naoroji, none of the above, more than one. बताइएगा। और प्यारे बच्चों यार लाइक शेयर फास्ट स्पीड से होना चाहिए। 38-40 लोग हुए हैं लाइव भाई, थोड़ा जोर लगाओ और थोड़ा सा, है ना। चलिए जरा देखा जाए। चलिए ओके ओके, पी कुंज साहब बहुत बढ़िया भाई, नमस्कार। ठीक है, अब आंसर की ओर बढ़ा जाए भाई। बिल्कुल फूलन प्रसाद वर्मा, याद रखिए 1931 में इन्होंने बनाया था और इनको काफी सारे लोगों ने फिर बाद में सपोर्ट किया था। जयप्रकाश नारायण सब जैसे लोगों ने बच्चे बाद में इनको सपोर्ट किया था, ये याद रखना है यार। थोड़ा सा आगे बढ़ो। Bihar Socialist Party was founded by, Bihar Socialist Party को किसने फाउंड किया? जयप्रकाश नारायण, है ना। अगला है सत्यभक्त या एम एन रॉय, या आपका अगला है Subhash Chandra Bose. Try to answer in 20 second बच्चे। निशा का एक क्वेश्चन उल्टा चल रहा है सर। हाँ, क्वेश्चन नंबर आज उल्टा आ गया बच्चे, कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी से, बस जल्दी जल्दी से शेयर वेयर करते रहो यार। ओके, यस, स्वर्णिमा, चांदनी जी, समीना जी, शत्रुघ्न प्रसाद जी, निशा कुमारी, मंजीता जी, गुड। तो बिल्कुल सही आप सबका option number A Jayaprakash Narayan, Jayaprakash Narayan बिल्कुल सही है सर। ठीक है, अगले पर बढ़िए। Jayaprakash Narayan was associated with, है ना, जयप्रकाश ना, ये सेम क्वेश्चन है तो इसलिए हम थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहिए। After Poona Pact of 1932 Harijan Sevak Sangh was established, its president was, इसके प्रेसिडेंट कौन थे बच्चे, आप सभी को बताना है। 40 लोग लाइव है प्यारे बच्चों, एक बार लाइक शेयर करते रहिएगा यार, है ना, और थोड़ा सा बढ़ो भाई, 40 पे इतिहास रुके तो वो मजा नहीं है ना, है ना। जल्दी जल्दी से हम भी कर रहे हैं, आप लोग भी जहां जहां आप लोग एक्टिव है वहां वहां थोड़ा सा शेयर कर डालो भाई। चलिए सर, देखा जाए कि आंसर क्या होना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल, जीडी बिड़ला, जीडी बिड़ला सभी लोगों का, निशा जी, स्वर्णिमा जी, मनीषा जी, महेंद्र प्रताप, ओके, नदीम, विक्रांत साहब, ठीक है, ओके, बब्बू भैया, बाबू भैया, अच्छा। Harijan Sevak Sangh was established, Harijan Sevak Sangh जो है इसके पहले प्रेसिडेंट कौन बने थे भाई? तो घनश्याम दास बिरला। याद रखिएगा जब 1932 में पूना पैक्ट हुआ बच्चे, इस पूना पैक्ट में गांधी जी ने सोचा कि यार हमने कहीं गड़बड़ तो नहीं कर दिया हरिजन के लिए। इसके बाद बच्चे 1933 में इन्होंने, है ना, हरिजन नामक पत्रिका भी चलाना शुरू किया था। ये सबको याद रखना है, ठीक है। और उसके बाद फिर आपका हरिजन सेवक संघ बनाया था। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़िए।
चलिए, which of the following did not sign on historical Poona Pact 1932? Historical Poona Pact को किसने साइन नहीं किया था? भीमराव अंबेडकर, मदन मोहन मालवीय या C Rajagopalachari, M K Gandhi. Fast speed से बताइएगा बच्चे, जल्दी जल्दी से जरा। चलो भाई देखा जाए कि क्या होना चाहिए आप सबके आंसर। बिल्कुल M K Gandhi, Deepika, yes okay, M K Gandhi, M K Gandhi बिल्कुल सही है, एम के गांधी। याद रखिएगा हुआ क्या कि ये गांधी जी तो थे जेल में, यारावादा जेल है ना, यारावादा जेल आपका कहां पर सर? पुणे में, यारावादा जेल पुणे में, ठीक है। और देखिए इसके बाद यारावादा जेल पुणे में थे। इसके साथ साथ ही आपको याद रखना है सर कि इनकी तरफ से मदन मोहन मालवीय ने साइन किया और सी राजा गोपालचारी जो है इन्होंने पेन को एक्सचेंज किया था बच्चे, ठीक है। तो इसलिए आपको याद रखना है कि इन्होंने साइन नहीं किया, ये थे महात्मा गांधी आपके, ठीक। अगला, which of the following was implemented after the announcement of communal award? Communal award के बाद, ठीक है, कम्युनल अवार्ड के बाद किसको क्या किया गया आपको बताना है। Lucknow pact, Karachi agreement, Lahore agreement, Poona pact. Try to answer within 20 second बच्चे। थोड़ी यार स्पीड बढ़ाओ भाई, है ना, लाइक शेयर भी कर डालो भाई थोड़ा सा। पहला पहला इतिहास का दिन है यार, और तुम लोग ऐसे शांति से बैठोगे तो ये मजा थोड़ी आएगा। चलिए okay okay okay, Vikrant ji okay, Nisha, Salu, ठीक है, good, Deepika. Poona Pact, which of the following was implemented after the announcement of communal award? देखिए जैसे कम्युनल अवार्ड हुआ, गांधी जी बोले ये उसकी जीत नहीं हमारी हार है, ये कहते हुए उन्होंने आमरण अनशन पर बैठ गए, ठीक है, आमरण अनशन पर बैठ गए। तो उसके बाद बच्चे क्या किया गया, फिर गांधी जी और अंबेडकर साहब के बीच में पैचअप किया गया, that is known as ना पूना पैक्ट, उसी को पूना पैक्ट के नाम से जानते हैं बच्चे। सो आपका option number D is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले पार्ट पर। Poona Pact was signed between, Poona Pact किसके किसके बीच में साइन किया गया था, जल्दी बताओ। निशा कहे सर हमको एक बात समझ नहीं आई है, तुम्हें बहुत सारी बातें समझ नहीं आती हैं, बताएं निशा जी क्या समझ में नहीं आई आपको। बस लाइक शेयर करते रहना यार निशा, है ना। चलिए जल्दी जल्दी से।
चलिए, गांधी एंड अंबेडकर, बिल्कुल सही, गांधी एंड अंबेडकर। यस मंसूरी जी बिल्कुल सही, गांधी एंड अंबेडकर, गुड। तो Gandhi and Ambedkar option number D is the correct answer. और ये कब किया गया था सर? ये आप सभी जानते हैं कि 24 सितंबर 1932 को किया गया था। ठीक है, चलिए सर अगले पॉइंट पर बढ़ते हैं और आगे की कहानी को जरा जान लेते हैं। देखिए, Doctor Ambedkar and Gandhi ji as a pact called. Doctor Ambedkar और गांधी जी के बीच में एक पैक्ट रहा जिसको क्या कहा बच्चों? Calcutta pact, London pact, Lahore pact, Poona pact. आप सबको बता दें ये सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम के आए हुए हैं। महेंद्र प्रताप कहे सर आपसे डेली रहेंगे सर, धन्यवाद भाई महेंद्र प्रताप जी। ये तुम ही लोगों के कहने पर ही, तुम ही लोगों के कहने पर ही लाया गया महेंद्र प्रताप जी, ये याद रखिएगा, ठीक है। Yes yes, Poona pact, Poona pact, Poona pact, ठीक है। Good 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 Mansuri ji. तो ध्यान रखिए सर, पूना पैक्ट आप सभी समझ ही रहे, अभी तो डिस्कस हुआ था ना पूना पैक्ट, तो आगे बढ़ो। देखिए बच्चे एक बात याद रखिएगा, क्वेश्चन कराने का यह मकसद नहीं होता तुरंत, एक बात याद रखना, यहां पर जो क्वेश्चन चलते हैं ना, इससे एक आइडिया लगता है कि ये आ रहा है, इस यही चीज रिपीट होती है बच्चे। 40 लोग लाइव है प्यारे बच्चों, एक बार लाइक शेयर के साथ क्वेश्चन पर आइए जरा। क्वेश्चन है, असर्शन है आपके पास, Poona pact defeated the purpose of communal award, है ना। यदि मैं इसको हिंदी में दिखाऊं तो देखते हैं, पूना पैक्ट ने सांप्रदायिक पुरस्कार के उद्देश्य को हरा दिया। दूसरा, इसने अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लोगों के लिए संसद और विधानसभा में सीटों के आरक्षण का मार्ग प्रशस्त कर दिया। ठीक है, ये तो है। अब आइए जरा इसी के इंग्लिश वर्जन में देख लेते हैं और आप लोग बताइएगा कि क्या होना चाहिए। असर्शन करेक्ट, रीजन ट्रू, बताएं क्या होना चाहिए। सर 45 लोग लाइव है प्यारे बच्चों, try to answer within 20 second भाई, जल्दी जल्दी से जरा। यस बिल्कुल ध्यान रखिए, असर्शन भी करेक्ट है सर एंड रीजन भी करेक्ट है, एंड असर्शन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है रीजन का, that's why option number A is the correct. No Nadeem, option A. Manisha ji good, जिन बच्चों को ऑप्शन ए है करेक्ट है बच्चे। अगले पर बढ़ो यार। क्वेश्चन है the purpose of Poona pact. Poona pact का पर्पस क्या था? Hindu Muslim unity, to provide representation of untouchable, to privilege the king, है ना, रिकंसिडरेशन ऑफ डायरकी। बताइएगा, try to answer within 20 second बच्चों। ठीक, एक बार और यार, 45 तक पहुंचे, थोड़ा इसको 50 के पार पहला दिन करना है, है ना, जल्दी जल्दी से बच्चों बस।
चलिए 44 लोग लाइव है भाई, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और देखिए सर महेंद्र प्रताप जी बहुत बढ़िया भाई। देखिए purpose of Poona Pact, Poona Pact का पर्पस क्या था sir? To provide representation of untouchable, untouchable को आपका रिप्रेजेंटेशन देना है ना। निशा जी का आर्यभट्टा, हाँ अरे कई लोग मतलब एकदम ऐसे सोचेंगे कि अरे हम तो एकदम नॉलेज के एकदम वो क्या बोलते हैं ना आर्यभट्ट जो मैथ के विद्वान माने जाते हैं ना, वैसा मान के बैठ जाएंगे अपने आप को, कुछ आता जाता हैगा नहीं, क्या बताए निशा। हाँ फिर लिखना पड़ता है कुछ ना कुछ ऐसा जो कि। चलिए अगले क्वेश्चन पर आइए। The plan of Sir Stafford Cripps envisaged that Second World War, India should be granted complete independence, India should be partitioned into two। अरे यार ये दो ही ऑप्शन वाला ये टाइप करने की मिस्टेक कर दिया इन्होंने। चलिए, which one of the following is not true about the Cripps mission? इनमें से क्या करेक्ट नहीं है बच्चे क्रिप्स मिशन के बारे में आपको बताना है। Dominion status at the end of the war, दूसरा acceptance of the constitution formed by the Congress Assembly, the formation of new executive council with equal representation for both Hindu and Muslim, any province could remain outside the Indian Union. बताइएगा बच्चों फास्ट स्पीड से। 44-45 लोग लाइव हैं भाई, थोड़ा सा ज्वाइन करो। चलिए देखा जाए। अजय जी ओके बहुत बढ़िया, ठीक है। प्रशांत ठीक ठीक ठीक। तो ध्यान रखिएगा इसमें बिल्कुल सही है, any province could remain outside the Indian Union, ये पहले भी आपको बताया था, ये इसका करेक्ट नहीं है। चलिए इसके बाद अगला पॉइंट आपको बताएं। अगला पॉइंट कहां है सर? ये रहा। An important aspect of Cripps mission 1942। Cripps mission 1942 का एक इंपॉर्टेंट मिशन क्या था यह आपको बताना। खैर ये क्वेश्चन हो चुका है तो इसको हम लोग आगे बढ़ाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है sir, Stafford Cripps came in India with a draft declaration of proposal of British government which include that. अब इसमें से आपको बताना है बच्चों की क्या होना चाहिए, थोड़ा सा सोचकर बताइएगा। यस, 46 तक पहुंचे भाई, है ना, थोड़ा सा और आगे बढ़ो यार, 50 तो कम से कम करना है ना। आप लोग बाहुबली वाले लोग हो यार, उसके बाद तुम लोग शांति रखोगे तो कैसे चलेगा।
चलिए देखा जाए सर आंसर को। अच्छा इंग्लिश, मंसूरी जी यही एक क्वेश्चन इंग्लिश में है, बाकी सारे आपके सिंपल हिंदी में होंगे, ठीक है। तो आइए सर देख लेते हैं कि क्या होना चाहिए। तो ध्यान रखिए India should be given dominion status, ठीक, और all province and state must be must to make the Indian Union, है ना। Indian constitution must be constituted by the people of India. तो ये है आपका, बस थर्ड वाला पॉइंट नहीं है, थर्ड वाला पॉइंट नहीं है। तो सर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B is the correct answer, option number B आपका करेक्ट आंसर है भाई। चलिए अगला question, in which year Cripps mission came to India. एकदम सिंपल सा क्वेश्चन, चुन्नू वाला क्वेश्चन, लेकिन एग्जाम का आया हुआ। देखिए भाई, चुन्नू हो या मुन्नू हो, एग्जाम में आ जाए वही सिलेक्शन दिला जाए। कुछ लोग हमारे बहुत सातिर होते हैं, वो ये सोचेंगे, ये होता है मेंटलिटी ना, कभी कभी आ जाएंगे कहने सर ये यूपीएससी का, अरे भैया यूपीएससी पहले एक कॉन्सेप्ट तो बना लो, बाद में यूपीएससी पूपीएससी करते रहना, है ना। 50 लोग लाइव हुए भाई, धन्यवाद। थोड़ा सा और आगे बढ़ जाएंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा यार, है ना। चलिए आगे बढ़ा जाए सर। निकिता बहुत बढ़िया, good good, Deepika ji good, Salu Ananya yes. तो बढ़िए सर अब आंसर पर भाई, बहुत बढ़िया है ना, क्रिप्स मिशन 1942 में। और याद रखिए इसी को कहा था गांधी जी ने, क्या कहा था? पोस्ट डेटेड चेक। आप सभी समझते हैं पोस्ट डेटेड चेक के रूप में इसको कहा था, है ना, पोस्ट डेटेड चेक है ना, क्रशिंग बैंक, ये कहा था हमारे गांधी जी ने, है ना, ठीक है। और आगे बढ़ जाओ भाई, अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। The word Sarvodaya was primarily used by, Sarvodaya word किसके द्वारा यूज किया गया, है ना। हाँ प्रशांत कहे उसके बाद वो दिखते नहीं। अरे भाई प्रशांत, होता क्या है ना, कुछ लोग पढ़ना ही नहीं होता है। यदि पढ़ना वाकई रहे ना तो ये इस सेशन को जो फॉलो कर रहा होगा उसको पता है। सच्चाई बताएं, ये जो हमारे महेंद्र प्रताप जी है, ये किस सेक्टर में जॉब करते हैं मैं भूल गया, शायद ये रेलवे में, हाँ रेलवे में ऑलरेडी टीटी है। उसके बाद ये करना चाहते हैं, क्यों? क्योंकि सर इनको आगे बढ़ना है। और भाई एक बात बताएं, वो जो सो कॉल्ड कहते हैं ना लेवल टफ होता है तभी यूपीएससी होता है, ऐसा कुछ नहीं है यार। मीडियम लेवल वाला ही निकालता है, जो टॉप वाले रहते हैं वो शोर मचाते रह जाते हैं, बस इतना सही होता है। चलिए अगले पॉइंट पर, महात्मा गांधी, पंडित नेहरू, विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण, भाई बताओ। बिल्कुल बिल्कुल, okay good good good, M K Gandhi, M K Gandhi. 54 लोग लाइव है भाई, चलिए और बढ़िया आगे 55 तक पहुंचे बच्चों, गुड। चलिए भाई अनन्या गर्ग जी, ओके गुड, बहुत बढ़िया। आंसर पर आया जाए सर, सर्वोदय वर्ड जो दिया था याद रखिएगा सर महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया। और महात्मा गांधी जी ने ये जो दिया था सबका उदय, that is Sarvodaya, इस वर्ड से आपको रिलेट करना है सर। अगले क्वेश्चन पर बढ़िए, क्वेश्चन है सर आपका, आपको बताना है मैच the following, है ना। 58 लोग हैं, घबराना नहीं भैया, मैच the following से भागना नहीं है, आंसर करना है ना। 5 सेकंड का टाइम लेकर जब तक ऑप्शन लगा डालो, लाइक शेयर का, है ना। चलिए, आचार्य विनोबा भावे, ठीक। अगला है यत्यान लाल जैन, तीसरा है रामगोपाल तिवारी, चौथा है आपका रत्नाकर झा। आपको बताना है ये कहां से बिलोंग करते ना, किस जगह से रिलेटेड है। चलिए 5 सेकंड का टाइम लो भाई, हार्ड क्वेश्चन को देखकर भागना नहीं है। अच्छा, सौरभ जी कहे बाहुबली सुन के फ्लावर समझे क्या फायर है। अरे यार ये एक टैगलाइन सभी लोग लगाए जा रहे हैं भाई, ये सब चीजें अच्छी नहीं होती है, सही बताएं। मतलब एक बात हमें समझ में नहीं आई कि हम लोग हमेशा गलत को ही क्यों फॉलो करना चाहते हैं। ये नहीं कह रहा हूं सौरभ, तुम्हें नहीं कह रहा हूं, एक जनरल कह रहा हूं। मतलब जो देखो आए तिरछे, हमेशा हाथ टेढ़ा करके इधर उधर चल रहा है, हाँ फायर नहीं, वो क्या बोलते हैं उसको, फ्लावर नहीं फायर है। अरे भैया कुछ अच्छी चीजें भी सोच लो। हम लोग, हमारे यहां पर एक प्रॉब्लम है कि हम लोग नेगेटिव चीज को बहुत जल्दी एक्सेप्ट करते हैं। वो एक मूवी आई थी पहले, उसमें वो बाइक चला रहा है, बाइक चला रहा है, बाइक पर सिगरेट की बोतल, वो दारू की बोतल फेंक रहा है, ऐसे लात से फेंक रहा है। कौन था वो एक्टर, अपना नाम मुझे ध्यान नहीं, ठीक है। उसके लोगों को इतना ज्यादा पॉपुलर बनाया गया, क्यों भाई? क्योंकि वो दिखा रहा है कि हाँ उसके बाद भी शादी वादी टूट गई, फिर से जाके शादी किया। अरे भाई कुछ पढ़ लेते तो लोग अपने आप आगे पीछे भागते। खैर <laughs> ऑप्शन पर आ जाओ सर, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी है करेक्ट आंसर, ठीक है ना। और ये सब ऐसे फालतू वाले चीजों में मत रहा करो भाई, है ना। फ्लावर और फायर ये सब करना वो उन लोगों को ही अच्छा लगता है जिनको करने दो, ठीक है। तुम्हें सिलेक्शन लेना है तो सिलेक्शन पर सोचो। In the individual satyagraha Vinoba Bhave was chosen as the first satyagrahi, who was the second. Second कौन था आप सभी को बताना है, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, राजा गोपालचारी, सरदार वल्लभ भाई पटेल। बताइएगा बच्चों फास्ट स्पीड से। हाँ भाई थोड़ा लाइक वाइक होते रहना चाहिए। अब निशा ये तो तुम ही बताओगे कब किए तुम फॉलो। चलिए ओके, बिल्कुल सही। आइए आंसर पर बढ़ते हैं sir. Individual satyagraha Vinoba Bhave the first satyagraha हुआ the second, एकदम सिंपल सा आंसर है सर पंडित जवाहरलाल नेहरू। और यार एक बात बताओ, क्वेश्चन वही ना जो सिलेक्शन दिलाए, है ना। और मेरा काम यही है भाई, चाहे वो बाहुबली बैच पढ़ाओ या कहीं पर पढ़ाओ, मैं पढ़ाता उतना ही हूं जितना एग्जाम में आया आना है, उससे ज्यादा नहीं पढ़ाता। उससे ज्यादा पढ़ाकर करना क्या यार, पीएचडी थोड़ी करनी है यहाँ पर। यदि पीएचडी करनी है तो लोग पीएचडी करके भी यहाँ मेहनत करने के लिए आते हैं, सिलेक्शन ले ले, अच्छे से सिलेक्शन के लायक पढ़ना है ना, ठीक है। तो Pandit Jawaharlal Nehru is the correct. और थर्ड का नाम याद रखिएगा बच्चे, ब्रह्मदत्त। बस इससे रिलेटेड क्वेश्चन यही बनता है, है ना। और किस वर्ष आया था, बस ये 1940, बस इतना सा है, ठीक है। चलिए सर अगला क्वेश्चन।
ये भाई रुक जाना, अभी जाना नहीं है, टाइम नहीं हुआ है, पहले सुन लो जरा, बीच में इसको ले आए हम। मध्य प्रदेश पीसीएस का आपका बैच शुरू हो चुका है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं बच्चे। कोड आपका Y260 है, इसके साथ आप ज्वाइन कर सकते हैं, बाइलिंगुअल बैच है। एक और सुन लो भाई, बिहार पीसीएस का भी है, इसको भी अच्छे से दबा कर आप ज्वाइन कर सकते हैं बैच को, ठीक है। और इसके लिए भी आपको कोड क्या यूज करना है भाई, Y260 code use करना है। और आगे बढ़िए सर, और इसके पहले कि आप आगे बढ़े उससे पहले बता दें भैया, बाहुबली भी आ गया है, 5 तारीख से शुरू है और 58 लोग आज इतिहास में लाइव हुए हैं, जो कि लगभग 15-20 दिन के बाद। हमें लगता है कि आगे धीरे धीरे कंटिन्यूअस आप लोगों के साथ जुड़े रहे तो वही 70-80 का जो अपना सीक्वेंस था वो आना चाहिए भाई, है ना। शुरुआत करते हो और यार शाम को 6 बजे वाला सेशन भी मिस नहीं करना है, क्योंकि बहुत जल्द उस पर थ्योरेटिकल सेशन लाने जा रहा हूं, ठीक है। तो आगे बढ़िए बच्चों, who was the first satyagrahi of the individual satyagraha movement? Individual satyagraha movement का फर्स्ट सत्याग्रही कौन था, जल्दी बता दो यार। सरोजिनी नायडू, राजा गोपालचारी, विनोबा भावे। फास्ट स्पीड से, यस बिल्कुल सिंपल है, इसमें टाइमर भी चलने की जरूरत नहीं है सर। विनोबा भावे कहां गया? विनोबा भावे ये रहा, option number C is the correct answer, ठीक है मेरे भाई। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़िए। अगला, Who started the individual civil disobedience? Individual civil disobedience किसके द्वारा स्टार्ट किया गया? थोड़ा सा दिमाग लगा के बताना कि क्या होना चाहिए आंसर, और इसके लिए 20 सेकंड बताओ। आज रिवर्स डायरेक्शन में चल रही है गाड़ी अपनी, है ना <laughs> भैया। जो जो लोग रह गए यार, उन लोगों को बुला लें जरा एक बार, कहां सो रहे हैं लोग। चलिए ओके, बढ़ा जाए सर, बिल्कुल सही। यस निशा गुड, अनन्या, अभिलाषा बहुत बढ़िया। अभिलाषा जी आए आप, नींद से उठ गए लग रहा है हमें अभिलाषा जी, है ना। <laughs> विनोबा भावे, बच्चे प्रेजेंट रहना चाहिए ना, क्वेश्चन करना चाहिए, ठीक है, क्वेश्चन करना चाहिए, चाहे आए ना आए भैया, पढ़ो तो सही। Who was selected as the first satyagraha in the individual satyagraha? यार ये तो अभी अभी क्वेश्चन करा है। Which one of the following native state was a party to the stand still agreement? Stand still agreement का पार्टी कौन था आपको बताना है सर। हैदराबाद, जम्मू कश्मीर, जूनागढ़ या मैसूर, बताओ जल्दी से जरा 20 सेकंड में, फास्ट। है आर्यभट्ट बनना भी नहीं है ना निशा, यहाँ पीसीएस निकालना है, आर्यभट्ट थोड़ी बनना है, ठीक है। चलिए पढ़ लिए तुम्हारा कमेंट हम, निशा फिर डिलीट मार रहे हो तुम, आओ आंसर करो। बिन्नी जी बहुत बढ़िया, अनन्या गुड, चांदनी जी, अंजलि गुड, निशा हैदराबाद एकदम, बाबू भैया, अरे यार तुम्हारा नाम बहुत जबरदस्त है यार बाबू भैया। तो sir Hyderabad, Hyderabad stand still agreement के साथ हैदराबाद था सर। 59 लोग लाइव हैं, एक बार और बढ़िए भाई थोड़ा सा और, आज 60 के पार कर डालोगे कि नहीं?
At the time of partition of India, which of the following province of the British India came forward with a plan to united and independent existence? कौन सामने आया यूनाइटेड एंड इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस के लिए बच्चों? फास्ट स्पीड से बताइएगा। और यार 5 सेकंड लेकर थोड़ा सा भाई लाइक वाइक शेयर वेयर भी बढ़ा डालो ना, है ना। चलिए 60 लोग लाइव हुए बच्चे, फास्ट स्पीड से बस बताइएगा जल्दी जल्दी से भाई। चलिए 61 तक पहुंची गाड़ी, ओके ओके, तो गुड गुड गुड। देखिए इसमें सबसे पहले फूफा फूफा बोलो बाबू भैया को। अच्छा सालू कहे सर ये फूफा है बाबू भैया, ना ना ये हमारा सिंचन है। खैर चलिए, तो करेक्ट आंसर है सर पंजाब। पंजाब याद रखिएगा, पंजाब जो है ना इसको अपना अलग ही यूनाइटेड इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस ये रखना चाहता था बच्चा। Option number Punjab is the correct answer यार। चलिए, Jammu and Kashmir become integral part of India on. Jammu Kashmir किस वक्त इंडिया का पार्ट बना बच्चे बताओ? 26 अक्टूबर 1948, 26 नवंबर 1948, 26 अक्टूबर 1947, बता दो फास्ट जल्दी जल्दी, लाइक शेयर के साथ बच्चों, थोड़ा सा बढ़िया यार आप लोग। चलिए सर देखा जाए। बहुत बढ़िया, good Prashant, Sonam Thakur, yes. Option number A Vivek ji, good good good. 26 October 1948, yes. और इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेसन साइन किया गया था, आप सब जानते हैं इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेसन साइन किया गया था बच्चे, है ना, याद रखिएगा इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेसन साइन किया गया और इसके बाद ये इंडिया का इंटीग्रल पार्ट बना था, ठीक है ना। ओके, तो 26 अक्टूबर 1948 आपको याद रखना है, 26 October 1948 is the correct answer. Which three Indian state delayed accession to India even after other princely state has joined? किस तीन राज्य ने बाद में ज्वाइन किया आपको बताना है, है ना। हाँ यस गुड, चलिए बताइए। और यार 60-61 लोग लाइव, लेकिन अभी लाइक थोड़ा कम है भाई, थोड़ा सा बढ़ा डालो यार लाइक। आप सब लोग सच्चा लेंगे तो लाइक वाइक क्या ऐसे ही बढ़ जाएगा। लाइक तो यार तुम सबका एक बाएं हाथ का खेल है, इसी को बोलते हैं ना। <laughs> यस, सो आइए सर आंसर को देखा जाए कि कौन कौन से तीन राज्य ने थोड़ा लेट शुरू किया था। तो Junagadh, Hyderabad and Jammu and Kashmir. Option number B is the correct answer sir, option B आपका करेक्ट आंसर है भाई। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ा जाए। Integration of state was done under the leadership of. Integration of state Hindi में कहे राज्यों का एकीकरण किसके नेतृत्व में किया गया था बच्चे, है ना? मौलाना आजाद, गोविंद बल्लभ पंत, भीमराव अंबेडकर, सरदार वल्लभ भाई पटेल। बताइएगा 5। चलो भाई बढ़ा जाए जरा।
चलिए आंसर पर देखा जाए कि क्या होना चाहिए सर। ठीक है सर, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेसन, क्या क्या लिख रहे हो, ऊपर चला गया बच्चे तुम्हारा कमेंट। सरदार वल्लभ भाई पटेल, याद रखिएगा Sardar Vallabh Bhai Patel, option number D is the correct answer. Yes, next question पर बढ़िए, अगला क्या है sir? Most of the integration of princely state in Indian Union had taken place in which year? किस वर्ष ज्यादातर इंटीग्रेशन हो चुका था इंडियन स्टेट में, बताइएगा फास्ट स्पीड से बच्चों। सालू, चले ओके, बढ़िए बढ़िए भैया, थोड़ा लाइक वाइक शेयर वेयर कर डालिए। हाँ महेंद्र प्रताप कहे सर ये क्वेश्चन पीसीएस में आया है सर, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है सर। बिल्कुल महेंद्र प्रताप जी, बिल्कुल ये क्वेश्चन आया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, है ना, तो जान लेते हैं जरा, देख लेते हैं sir. Okay, yes, option number B, option number B 1947 is the correct answer. ठीक है, चलिए, with reference to the Indian freedom Mehta is well known for, Mehta ji को, उषा मेहता को किस लिए जाना जाता है बच्चे, है ना, बताइए जल्दी से जरा 20 सेकंड में। यस, थोड़ा यार और बढ़ो, लाइक वाइक थोड़ा करो सागर जी। ओके, आंसर पर आना चाहिए sir. With reference to Indian freedom Usha Mehta is known for, देखिए उषा मेहता जी जो जानी जाती हैं अंडरग्राउंड रेडियो स्टेशन चलाने के लिए जानी जाती है बच्चे। Option number A is the correct answer. ठीक है, जब फर्स्ट ईयर के सभी लीडरों को कैप्चर कर लिया यानी कि जेल में भर दिया, उसके बाद इनका काम शुरू हुआ, इन लोगों का सेकंड ईयर के लोगों का बच्चे काम शुरू हुआ। तो option number A is the correct answer. ठीक है, चलिए सर अगले क्वेश्चन पर बढ़िए। Who among the following Congress radio during the Quit India movement? Quit India के दौरान किसने कांग्रेस रेडियो चलाया बच्चों, बताइएगा sir. Aruna Asaf Ali, Jayaprakash Narayan, Usha Mehta, none of the above. First speed से बताएं बच्चों। यस, चलिए ओके, देख लेते हैं कि क्या होना चाहिए सर करेक्ट आंसर आपका। यस मनोज कुमार जी बहुत बढ़िया, Smita ji, Princy, okay good good good. तो sir who among the following ran Congress radio, याद रखिए Congress radio sir Usha Mehta, Usha Mehta is the correct answer. Usha Mehta ji के द्वारा ये चलाया जा रहा था, ठीक है ना। ओके चलिए सर अगले प्रश्न पर बढ़िए जरा।
हाँ, Quit India movement was reaction of, Quit India movement किसका रिएक्शन था बच्चे, यह आप सभी बच्चों को बताना है। The disappointment of India against the Cripps mission, the threat of Japanese attack on the India to provoke countrymen to adopt violence means by the Gandhi ji's article due to passes of the proposal of August 1942 by the All India Congress Committee. बताइएगा, 64 लोग लाइव हुए हैं। निशा कहे सर भूख लग रही है, तुम्हें भूखे लगती रहती है भैया। 5 सेकंड का टाइम लेना है यार, 64 लोग लाइव हैं बच्चे, एक बार लाइक शेयर के साथ आपका सेशन ये बढ़ना चाहिए बच्चों, है ना। चलिए सर बढ़ाइए जरा, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि सर क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का। यस तृप्ति जी बहुत बढ़िया, गुड। चलिए ओके, आंसर पर बढ़ा जाए सर। ठीक है ठीक है। तो देखिए इसमें क्या है, all to provoke countrymen to adopt violence mean by Gandhi ji. Gandhi ji ऐसा कभी नहीं कहते थे सर। तीसरे ऑप्शन को हटा दो, बाकी जो बचा रह गया sir first to four, first to four is the correct answer. Option number B is the correct answer प्यारे बच्चों, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़िए। क्वेश्चन है who of the following was the president of Indian National Congress for the consecutive 6 वर्ष। 6 साल के लिए लगातार कांग्रेस के कौन प्रेसिडेंट रहे थे? फर्स्ट स्पीड से बताइएगा। 64 लोग लाइव हैं यार, मतलब कौन कहता है, कौन कहता है कि इतिहास पढ़ने वाले कम है यार, बहुत पढ़ने वाले, हमें लगता है साइंस पढ़ने वाले कम है, ठीक है। बताओ जल्दी जल्दी से बच्चे, और लाइक शेयर के साथ आंसर होना चाहिए आप सभी प्यारे बच्चों का यार, है ना। चलिए सर, बिल्कुल Abul Kalam Azad, Nisha good good good, Abul Kalam Azad good good. देखिए सर आप सभी को बता दें 1940 में ये अध्यक्ष फिर से बने थे दूसरी बार। पहले तो 1923 में बन गए थे दिल्ली सेशन में, जब यंगेस्ट बने थे उस टाइम पर बच्चे युवा थे, सबसे युवा, है ना, है ना, सबसे यंगेस्ट थे, दिल्ली सेशन हुआ था। इसके बाद 1940 में रामगढ़ सेशन से लेकर 1940 से 1945 तक कोई भी कांग्रेस का सेशन नहीं हुआ, इस दौरान अध्यक्ष यही रहे थे, ठीक है। तो सबसे लंबे वक्त तक और सबसे युवा अध्यक्ष भी यही रहे हैं। खैर चलिए अगला, Who was the president of Indian National Congress when it passed the Quit India Resolution? कौन था जब इन्होंने क्विट इंडिया रिजोल्यूशन को पास किया उस टाइम पर हेड कौन था भाई, मतलब कौन था आपको बताना है प्रेसिडेंट। महात्मा गांधी, अबुल कलाम आजाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल या जवाहरलाल नेहरू। बच्चे फास्ट स्पीड से बताइएगा, try to answer within 20 second. हाँ यस यस, प्रशांत कहे सर पढ़ाने वाले में कुछ बात होनी चाहिए तब सब पॉसिबल होता है सर। ओके भाई प्रशांत, चलिए मान लिया तुम्हारी बात को यार, अब तुम कहे तो ठीक है, लेकिन सिलेक्शन ले लेना बस, है ना।
चलिए सर देखा जाए अब क्या होना चाहिए आंसर इसका। बिल्कुल बिल्कुल प्रेम कुमार जी, ओके, निशा जी बहुत बढ़िया, बी को लॉक किया जाए। यशपाल जी बिल्कुल, यशपाल जी कल भी आप दिखे थे, हमें ध्यान है। तो सर महात्मा गांधी नहीं है। नेशनल आपको बताना हुआ the president of National Congress when it pass the Quit India. तो क्विट इंडिया रिजोल्यूशन जब पास किया था भैया कौन था? तो याद रखिए मौलाना अबुल कलाम आजाद है ना। Option number B is the correct answer प्यारे बच्चों, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर है। मेरे भाई आप सभी को पता है कि क्लास खत्म होने के बाद आप सबको एक क्वेश्चन दिया जाता है कमेंट सेक्शन में लिखने के लिए। तो आज का जो क्वेश्चन है छोटा सा सुन लो, क्लास खत्म होने के बाद जो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है क्लास, और सभी को ट्राई करना है बच्चे, सभी को आंसर लिखना है, ठीक है। क्वेश्चन है आपका, पहला क्वेश्चन है कि सर आपको बताना है इतिहास से रिलेटेड है, ठीक है। <clears throat> तो क्वेश्चन क्या देंगे, इंडिया को जो स्वतंत्रता मिली 1947 में वो किस एक्ट के तहत मिली, कौन से एक्ट के तहत मिली, ये आपको बताना है। जो भी कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन रहते हैं उसी को मैं देता हूं, ठीक है, ओके। पहला पॉइंट ये आपको बताना है। और दूसरा पॉइंट बच्चे आपको बताना है कि भैया साइंस में, ठीक है, शाम को जो क्लास होती है साइंस के क्लास की यार टाइम क्या है, क्योंकि हमें लगता है कुछ बच्चे हमारे भूल जाते हैं क्या कि शाम को भी क्लास होती है। ये दो क्वेश्चन को बताना है, ठीक है। महेंद्र प्रताप कहे सर आप जो पढ़ाते हो आपकी बात को पूरा करेंगे सर एक अब की बार। अरे भैया बिल्कुल होगा यार। चलिए निशा क्या कहे का आंसर, हाँ हाँ क्या है वो क्वेश्चन का आंसर बहुत कम। हाँ बिल्कुल ये निशा बहुत सही कह रही है भैया, तुम लोग आंसर नहीं करते हो यार, कमेंट सेक्शन में आंसर करना है, ठीक है। चलिए okay, take care all of you, bye bye. आज के लिए इतना ही भाई मेरे, धन्यवाद, टेक केयर। मिलते हैं शाम को 6 बजे। और सभी गणमान्य व्यक्तियों को यदि आर्यभट्ट नहीं हो तो यार आना है शाम को 6 बजे, ठीक है। Take care all of you, bye bye. Manoj ji यहां पर नहीं लिखना है बच्चे, यहां पर नहीं लिखना है, क्लास ओवर होने के बाद कमेंट सेक्शन में लिखना है।